विकास दुबे जानकारी के मताबिक विकास दुबे और उसके करीबियों की दुबाई से लेकर दूसरे देशों में करोडों की प्रापटी है बैंकोक के एक होटेल में भी उसने निवेश किया था रातों रात करोड उपती बने विकास दुबे के फंड मैनेजर की भी अब इंकम टेक्स विभाग जांच करेगा अब तक 12 मकान और 21 फ्लेट की जानकारी मिल चुकी है, खरीदी गई थी पोलिस सूतरों के मताविक विकास दुबे के करीबी के पास आरे नगर में 80 फीट रोड इलाके में 28 करोड की प्रापटी है विकास के इस करीबी के पास आरे नगर के एक अपार्टमेंट में 8 फ्लेट हैं जिनकी कीमत 5 करोड रुपए है इसमें 6 प्रॉपर्टी हैं जिनकी कीमत 20 करोड के आसपास है पनकी में एक डूपलेक्स बंगला भी है जिसके कीमत करीब 2 करोड रुपे है विकास के घर से कई लगजरी गाडियां भी वरामत की गई थी जिससे पता चलता है कि वो एशो अराम और महंगी चीज़ों का कितना बड़ा शौकीन था हालां कि पुलिस के कारवाई के बाद अब ये गाडियां कबाड में तब्दील हो चुकी है इन हिस्सों में ये एक हिस्सा अंदर जाता है और इस हिस्से से अगर आप अंदर जाएं तो आपको ये सीडियां दिख रही होंगे उपर की तरफ जाती हो यही सीडियां नीचे तहखाने की तरफ जाती है एक अंदाजे के मुताबिक विकास और उसके परिवार के नाम करीब थाई सो बीगा जमीन है विकास दुबे ने रंगदारी, जमीनों पर अवैद गबजा, प्रोटेक्शन मनी और हाईवे पर चलने वाले ट्रकों का माल लूट कर करोडों के संपत्ति बनाई इनी अपरादों की वज़े से वो यूपी का सबसे बड़ा हिस्ट्री शीटर बन गया विकास दुबे का खौफ ऐसा था कि कानपूर के आसपास के लगबग हर फैक्ट्री से वो रंगदारी वसूलता था जीटी रोड के किनारे वसे चौबेपूर इंडस्ट्रियल एरिया में करीब 400 फैक्ट्रियां है नामी फैक्ट्रियों से उसे सालाना चंदा मिलता था इस मकान में वो रहता था उसका अंदाजा आप लगा सकते हैं यह आप देख रहे हैं यह जो आपको सामने यह स्क्रीन दिख रही है और स्क्रीन के ऊपर का हिस्सा देखिए वो यह इसलिए आपको दिखाना ज़रूरी है कि किस तरीके से उसको पलपल की जानकारी मिल रही थी यह हिसाब देख रहा है यह CCTV का डिकोडर है यह CCTV का रिसीवर है और इस स्क्रीन पर उसको अपने घर के चारो तरफ जो मूवमेंट होती थी उस सारी मूवमेंट की उसको जानकारी होती थी यानि कि उसके घर के तीनों दर्वाजों पर अगर पुलिस की टीमें तैनात हो गई थी पुलिस की टीमें कौन सी दिशा से कितनी जिपसी उसके घर के आसपास इंटर हो चुकी है उसके घर के दर्वाजों तरह आ चुकी है वो इस कमरे से बैठके सीधा देख पा रहा था क्य प्सक्राइब एक